हेलो फ्रेंड्स मैं हुमोशुमी मीनी पर्क से और उमीद है कि अब सब बहुत अच्छे से होंगे स्वास्थ होंगे और सेफ होंगे तो फ्रेंड्स मुझ से और रहा नहीं गया तो मैं अपनी वीडियो बना रही हूँ गार्डिन की तो फ्रेंट्स अभी तो मेरे गार्डिन का कोई भी नाम और निशन नहीं है क्योंकि गार्डिन पे काम चल रहा है तो अभी तेयरी चल रही है मेरे जो लेंपो स्प्रेंटर है उसको उखड़ने की और इधर पे भी बहुत सारे काम होने वाले है तो फिल हल वो तेयरी के साथ साथ काम भी चलू है और मैं और दादा परी सब मिलके इधर ही परी रहती हूँ तो फ्रेंट्स बहुत सारे डिसकर्शन के बाद हम सब ने इस नितिजे पर पहुँचे के टरस पर टाइस लगने है और बहुत सिंबल सा कालर चुना है मैंने तो फ्रेंट्स बहुत सारे फ्रेंट्स मुझे पूछ रहे हो कि मैं कैसे हूँ और उनको मैं बता दूँ कि मैं बिलकुल ठेक हूँ दादा और पड़ी भी ठीक है, स्वस्थ है और होब कि आप सब भी स्वस्थ हो, ठीक हो, सेफ हो तो friends, thanks a lot कि आप सबने मुझे इतना प्यार दिखाया, मेरे बारे में सोचा तो देख सकते हो, कुछ हद तक कामकाच तो हो गया है लेकिन बहुत कुछ अभी भी बाकी है तो अभी मेरे इतने सारे plants की सालत में है वो मुझे थोड़ी दिखानी है आप सबको तो ऐसे देख सकते हो कैसे करके ये सर्वाइब कर रहे है तो मेरे तो winter के सारे flowers वो उसका जो हाल है देख सकते हो किस हाल में है वो और ये holy hawk इसमें flowering होने ही वाली थी लेकिन बिना धूप के बहुत दिन रहे है तो सारे के लिए जड़ गया है और पता नहीं ये पिटुनिया शौक में आ गया है शायद क्योंकि इधर से उधर उधर से इधर यहीं चलता जा रहा है इस प्लांस के साथ तो ऐसा हो गया है मेरे प्लांस दील दुखाने की बात नहीं करना चाहती हूँ मैं कुछ खुशियो वाला बात भी बोलना चाहती हूँ और वो है इधर मेरे गार्डन में देखो अमरे लिसलिली की फ्लावर यह मैं बाल्ब्स लाई थी और उसमें एक तो स्टिक निकले हैं और दूसरे में फ्लावर खिल गए हैं तो कुछ इस तरह है अभी और यह जो मेरे बोगन भलिया जो मैं उपर मेरे टेरस पे लाना चाहती थी वो आखिर कर चले आये हैं तो देख सकते हो तो बस एही हाल है अभी मेरे गार्डन का तो हूप करती हूँ यह छोटू सा वीडियो आप सबने पसंद की हो और मेरे देशी रोज देख सकते हो कितने सारे कलिए आये थे सारे के सारे ज्यर्गे तो फ्रेंट्स एही है अभी मेरा गार्डन तो फिर से मिलते हैं तो ओके बाई टाटा